हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं the job info. दोस्तों, हम बात करेंगे यहाँ पे बीपीएससी के बारे में, जो कि बीपीएससी का exam Date आपको सड़सठवीं बीपीएससी का exam Date यहाँ फिर से बढ़ा दिया गया है। और छाछठवीं BPSC mains का Result कब तक आएगा और हेडमास्टर की जो पोस्ट निकाली गई थी बीपीएससी के थ्रू, उसका भी आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का डेट यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। तो ये तीनों के बारे में पूरे डिटेल से देखेंगे। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए पल पल के अपडेट के लिए। चलिए हम देख लेते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं वेबसाइट है बीपीएससी का, और 28 तारीख को आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले हम हेडमास्टर के लिए देखेंगे। यहाँ डेट उनका बढ़ा दिया गया है, जो ऑनलाइन अप्लाई किया जा रहा था। Date of online apply for the post of headmaster in senior secondary school under education department government of Bihar, date उनका एक्सटेंड कर दिया गया है। तो हम एडवर्टाइजमेंट पहले डाउनलोड कर लेते हैं, यहाँ से <clears throat> इसको देख लेते हैं कि डेट बढ़ाया गया है तो कब तक बढ़ाया गया है। लोक सेवा आयोग यहाँ से देख सकते हैं, जो इसमें वैकेंसी इसमें दी गई थी वो 6421 वैकेंसी इसमें दिया गया था। और यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले का जो डेट है, पहले का डेट ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए यहाँ पे 28 तारीख रखा रखा गया था, 28 मार्च, लेकिन अब यहाँ पे बढ़ा दिया गया, 11 अप्रैल तक कर दिया गया है। और ऑनलाइन आप आवेदन एडिट करने का डेट यहाँ पे 4 अप्रैल से बढ़ा के यहाँ पे 18 अप्रैल तक कर दिया गया है। तो ये रहा आपको हेडमास्टर का बीपीएससी के थ्रू जो हेडमास्टर का निकाला गया इसका। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे 28 मार्च को ही अपडेट किया गया है। यहाँ पे यहाँ पे सड़सठवीं बीपीएससी का जो prelims का डेट है उसको बढ़ा दिया गया है, रीशेड्यूल कर दिया गया है आपको 8/5/2022 तक। तो क्यों किया गया है इसको भी हम लोग डाउनलोड करके यहाँ से देख लेते हैं नोटिफिकेशन क्या कहा जा रहा है इसमें। चलिए डाउनलोड हो गया, बिहार लोक सेवा आयोग पटना, और यहाँ पर सड़सठवीं बीपीएससी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आवश्यक सूचना। सड़सठवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा की निर्धारित तिथि 7 मई को रखी गई थी। पहले भी एक बार यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया था और 7 मई को रखा गया था। को central board of secondary education की आंतरिक परीक्षा निर्धारित होने के कारण सीबीएसई स्कूल में आवासन <clears throat> बंद होने के कठिनाई के कारण उक्त परीक्षा की तिथि को संशोधित किया गया है। अब आठ पाँच आठ मई को कर दिया गया है। हो सकता है कि फिर बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अभी 8 मई यहाँ पे किया गया है। इस पे भी हम लोग को भरोसा करना चाहिए।
अब हम देखेंगे यहाँ पे जो आपकी छाछठवीं बीपीएससी है, जो इसकी मुख्य परीक्षा कराई गई थी, उसका Result जो आपको यहाँ पे दिया गया पंद्रह अप्रैल तक जारी किया जा सकता है। तो आयोग ने कहा है कि पंद्रह अप्रैल तक इसको जारी कर सकती है बीपीएससी। ये पूरी न्यूज़ है। यदि इस तरह का अपडेट आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।